प्रश्न पूछा है, गुरुदेव प्रणाम। मैं सो रहा था, रात को अचानक ओम की ध्वनि सुनाई दिया। मैं उठ के बैठ गया और एक घंटा तक उसका आवाज़ सुन लिया। बहुत मज़ा आ रहा था, लेकिन उस आवाज़ मेरा लेफ़्ट कान से बाहर निकलने लगा। उसके बाद मेरा लेफ़्ट कान बंद हो गया। अनाहत नाद की आवाज़ भी सुनाई देता है और कान से आवाज़ भी बाहर जाता है। अब मुझे डर लग रहा है, दूसरा कान भी बंद ना हो जाए। मैं इस आवाज़ को बंद करना चाहता हूँ, कैसे बंद करूँ? कृपया बताने की कृपा करें। मैं आपसे संपर्क करना चाहता हूँ, कैसे करूँ? प्रणाम गुरुदेव। हमारा मन सुंदर घटनाओं को भी भय में परिवर्तित कर लेता है। अब भला आपने ये साधना शुरू किस लिए की थी? इस आनंद की ध्वनि के लिए जो पैदा हुई। ओंकार की ध्वनि का प्रकट हो जाना मामूली बात है क्या? अगर प्रकट हो गई है तो किसी कान से निकलती है, नहीं निकलती है, कान बंद हो रहा है, सुनाई नहीं पड़ रहा है, कभी दूसरा कान बंद ना हो जाए ये भय सता रहा है। लोग इस आनंद की एक झलक पाने को बेताब रहते हैं और तुमने एक घंटा इस आवाज का लुत्फ लिया। अब भी चल रही है। ये आवाज परम सुखदाई है, शीतल है, कोई नुकसान नहीं करती। नुकसान का भय सिर्फ तुम्हारा मन पैदा करता है। एक आध दिन, दो चार दिन लुत्फ लो, स्वयमेव बंद हो जाएगा।
फिर पछताओगे। मन का स्वभाव है, मन डराता है, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। मन का स्वभाव ही ऐसा है। इरादे बांधता हूँ, सोचता हूँ, छोड़ देता हूँ। इरादे बांधता हूँ, सोचता हूँ, छोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। कबीर कहते हैं, राजा प्रजा जही रुचै, शीस दे ले जाए, सिर कटवा ले और ले जाए, प्रेम न बाड़ी उपजै, प्रेम न हाट बिकाए। न खेती होती है प्रेम की, न किसी दुकान पर मिलता है प्रेम। राजा प्रजा जही रुचै, राजा हो प्रजा हो कोई भेदभाव नहीं। जिसको भी अच्छा लगता है वो इसका दाम चुका दे, ले जाए। क्या दाम है इसका? शीश दे ले जाए, सिर कटा ले और ले जाए। यहाँ तो कान ही बंद हुआ है, कैसे चलोगे उस अज्ञात राह? छोटी छोटी अड़चन पर गुरु को पुकारोगे, छोटी छोटी अड़चन पर अपने मन के पीछे लगोगे, तो उस आनंद की कल्पना मात्र ही शेष रह जाएगी। ये आनंद और तुमने चखा भी क्या, जो बाहर उछल के आ गया तरंग भाप बन के, वही तो मात्र सुना। कैसे उस गहरे कुएँ में जहाँ से वाष्प बन के वो पानी निकल रहा है, जिसका आनंद तुमने चखा ओम की ध्वनि का, और उस कुएँ के भीतर अगर तुम कूदे तो उस आनंद की कल्पना तुम कर कैसे सकते हो?
बहुत मुश्किल हो जाएगी। इसलिए तो बाबा नानक कहते हैं कि कोटिन में कोई एक चलत है, कोटिन चलत एक पहुंचत है। करोड़ों जिज्ञासुओं में कोई एक चलता है। पहली बात, प्यास नहीं जगती, हौसला नहीं बंधता, मूढ़ताएँ ही इतनी हैं कि तुम अपने आप तक पहुँचने की चेष्टा करते ही नहीं। दुखों से त्राहिमाम त्राहिमाम करते रहते हो, लेकिन दुखों से निजात पाने के ठोस उपाय तुम करते नहीं। और अगर कोई करता है, कोटिन में कोई एक चलता है, एक चलता है, कोटिन चलत एक पहुंचत है। करोड़ों जो चलते हैं, पहले तो करोड़ों में एक व्यक्ति चलता है, फिर जो करोड़ चलते हैं उनमें जो एक व्यक्ति पहुँचता है, क्यों इतना डिफरेंस क्यों? उसका कारण समझ आ गया होगा। यही कारण है। कुतूहलवश तुम साधनाएँ शुरू कर देते हो और फिर उसके जो परिणाम आने होते हैं वो ही आते हैं। अगर उससे गलत परिणाम आए तो भी मन डरे। डरना तो फिर भी नहीं चाहिए। अगर शीश दे के भी ओम की ध्वनि प्रकट हो गई, तुमने उसकी लज्जत ले ली, एक घंटा उसका आनंद माने रहे और फिर मन फंस गया। एक घंटा मन न फंसा, कान बंद हो गया, कोई घटना घटी, ये भी कोई घटना है। थोड़ा सा मैल कान में अटक जाए तो कान का सुनना बंद हो जाता है। और तुम हो कि एक कान से सुनना बंद हो गया तो तुम उस साधना के फल तक को छोड़ने की तैयारी पकड़ ली, जिसको ऋषिगण हजारों सालों के तप के बाद प्राप्त करते हैं। सौभाग्य तो क्या तुमने जश्न मनाना था, अपने मन के पीछे लग के कंपने लग गए।
जे तो प्रेम मिलन की चाह, जे तू प्रेम मिलन की चाह, शीस तली धर घर मेरे आओ। पहले सिर काटो, तली पे धरो और फिर मेरे घर आओ। अभी तो ट्रेलर है। कुएँ के भीतर के भीतर तम तल से आई हुई पानी की वाष्प की छोटी सी बूंदें तुम्हें लुत्फ दे गई। ओम की आवाज की ध्वनि का ट्रेलर सुना गई। चलेगा, कुछ दिन चलेगा, महीनों भी चल सकता है, लेकिन इतना आनंदकारी, इतना आनंद युक्त अगर शब्द तुम्हें मिल गया है, स्वतः से प्रकट हो गया है, यह तुम्हारी थोड़ी सी साधना से प्रकट हो गया है, अहोभाव न करोगे ईश्वर का कि हे प्रभु तेरा कोटिन कोटिन शुक्रगुजार कि तूने मेरी फरियाद सुनी। यहाँ लोग हैं जो सारी उम्र टक्करें मारते रहते हैं, उन्हें कुछ नहीं मिलता, सूने बैठते हैं और सूखे उठ जाते हैं, पल्ला झाड़ लेते हैं, कुछ नहीं मिला। और अगर तुम्हें मिल गया है तो देखो, जिस चीज के लिए मैं शुरू से तुम्हें अलर्टेशन करता हूं कि सावधान, बहुत कुछ आएगा, मन को बीच में मत आने देना। मृत्यु तक की कल्पनाएँ मन करेगा, आएगी नहीं, मृत्यु नहीं आएगी। अगर मृत्यु आती तो बुद्ध एनलाइटनमेंट के बाद 35 वर्ष 40 वर्ष तक जीवित ना रहते। भगवान महावीर एनलाइटनमेंट के बाद 40 वर्ष तक जीवित ना रहते। कबीर जीवित ना रहते। मृत्यु नहीं आती, मन डराता है कि मृत्यु आ जाएगी, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए।
मन डराता है। भला पहले कितने सुखी थे तुम? बहुत सुखी थे, जो इस साधना ने तुम्हारा सुख छीन लिया। जिस लिए निकले थे, जिस झरने की तलाश में निकले थे, वो पत्थर उठ गया और झरना प्रकट हो गया तो इसमें आश्चर्य क्या है? और उसमें डरने की क्या बात है? तभी तो तुम्हें संत पहले आखिरली बात सुना देते हैं। कबीरा खड़ा बाज़ार में, लिए लुकाटी हाथ, जो घर बारे आपनो, चले हमारे साथ। जगह जगह तुम्हें सीधी सीधी बात सुना रहा है संत, और तुम सुन रहे हो, और तुम उसकी रसीली आवाज़ और उसकी रसीली आनंद की अनुभव को देखकर उसके पीछे हो लेते हो, और तुम उनसे साधनाएँ पूछ लेते हो, और तुम करने भी लग जाते हो, और ईश्वर तुम पे कृपालु भी हो जाता है। फिर डर काहे का? ऐसे ही अगर डरोगे तो ये तो कुछ भी नहीं हुआ है। करोड़ में खरब में हिस्से का भी हिस्सा, उससे भी कम हिस्सा उस परम विराट की झलक का तुम्हें मिला है। बा मुश्किल लोग हज़ारों वर्ष के तप के बाद इन साधनाओं के फल को प्राप्त किया करते हैं। तुम्हें अगर थोड़ी साधना के बाद मिल गया तो मन के पीछे लग जाओगे, क्या छोड़ दोगे? मन की यही कल्पनाएँ तुम्हें पहुँचने नहीं देती। तभी तो तुम मारे मारे फिर रहे हो, आनंद की एक एक बूंद के प्यासे। गुरुदेव प्रणाम। मैं सो रहा था, रात को अचानक ओम की ध्वनि सुनाई दिया। मैं उठ के बैठ गया और एक घंटा तक उसका आवाज़ सुन लिया। बहुत मज़ा आया, लेकिन वो आवाज़ मेरा लेफ़्ट कान से बाहर निकलने लगा। उसके बाद मेरा लेफ़्ट कान बंद हो गया।
अचानक अनाहत नाद की आवाज़ भी सुनाई देता है। अनाहत नाद की आवाज़ भी सुनाई देता है। धन्यभागी हो, अभी ओम की ध्वनि तुम्हें सुन रही है, आनंद भी मान रहे हो और कान से आवाज़ बाहर भी निकलता है। हुआ कुछ नहीं है, सिर्फ़ आनंद का झरना फूटा है, प्रकट हुआ है, तुमने उसका लुत्फ माना है, ये हुआ है। अब मुझे डर लग रहा है। क्या डर लग रहा है? कि दूसरा कान भी बंद न हो जाए। सभी डर मृत्यु के डर होते हैं। मैं पहले भी अनेकों बार बोल चुका हूँ कि सभी डर मृत्यु के डर होते हैं। अब कान ना बंद हो जाए। कान तुम हो? नहीं नहीं, तुम कान नहीं हो। कान इंद्रिय है। बंद हो जाए हो जाए। लोग जानबूझकर कान को बंद कर लेते हैं कि बाहर की आवाज़ सुनाई न पड़े, और तुम डर रहे हो कि कान बंद ना हो जाए। तो तुम शीश तली पे रख के कैसे आओगे? तुम घर को कैसे बारोगे? तुम घर को कैसे बालोगे? मूल्य तो चुकाना ही होता है, और मूल्य भी क्या चुकाओगे? तुम उसको चुकाओगे जो तुम हो ही नहीं। क्या इतना चुकाने से भी डर रहे हो? जो तुम हो नहीं, कान तुम नहीं हो। कान तुमसे अलग अस्तित्व है, इंद्रिय है, और अगर बंद हो गया तो बंद हो गया। तुम आनंद के लिए निकले और आनंद का झरना फूटा भी नहीं, थोड़ी वाष्प किरणें बाहर आई। उन वाष्प किरणों से तुम इतने घबरा गए कि तुम्हारा मन कहता है कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। कबीर जैसे लोग तुम्हें यूँ ही नहीं चेताते हैं।
वो तुम्हें पहले से ही आगाह कर देते हैं। जय तो प्रेम मिलन की चाह, शीस तली धर घर मेरे आओ। तली पर रख लो पहले, शीस रख लो, जिस शीस के ऊपर तुम्हारे कान लगे वो पूरे का पूरा शीस तली पे रख लो। अगर इस राह पे चलना चाहते हो, बंद तो हो ही जाएगा। साधना बंद कर दो, बंद हो जाएगा। क्या दुविधा है, क्या मुश्किल पड़ी है, बंद हो जाएगा, उसकी चिंता मत करो। अनहद नाद की आवाज सुनाई देता है और कान से आवाज भी बाहर आता है। अब मुझे डर लग रहा है, दूसरा कान भी बंद ना हो जाए। डर भी लगा तो कैसा लगा। और ये चले हैं ईश्वर को पाने। लक्ष्य इतना विशाल, उस विराट की ध्वनि मात्र से कंप जाता है मन। कान ना बंद हो जाए, जुबान ना बंद हो जाए, ये सिर में पीड़ा क्यों? हद हो गई। मन के पीछे लगना बंद करना होगा। मजा तो तब था अगर तुम उस आनंद को निरंतर पिए जाते और कल्पना करते कि ये आनंद के क्षण गहरे हो जाएं। संसारिक सुखों में अगर तुम्हें मजा आता है तो तुम सदा ही इस चीज की कल्पना करते हो कि ये आनंद के क्षण बढ़ क्यों नहीं जाते, ये अखंड क्यों नहीं हो जाते, ये थोड़ा बढ़ क्यों नहीं जाते। तुम सब कुछ दाव पे लगा लेते हो कि आनंद के क्षण बढ़ जाएं। यहां आनंद प्रकट हुआ है तो तुम कहते हो कि मैं इसे बंद करना चाहता हूं। ओम की ध्वनि आ रही है, दूसरे कान से बाहर जा रही है। अब देखिए, इस दशा का आनंद लेना था और साधक डर गया। जिन खोजा तिन पाया गहरे पानी पैठ, मैं वपुरा बूढ़ंडरा, मैं वपुरा, मैं बेचारा बूढ़ा डर गया। जिन्होंने खोजा उन्होंने पा लिया गहरे पानी में बैठ के।
जिन खोजा तिन पाया, गहरे पानी पैठ, मैं बपुरा बूढ़न डरा, गया किनारे बैठा। कान के किनारे पे बैठ गए, कहीं बंद ना हो जाए। वैसे भी तो बंद हो जाएगा। इससे पहले कि सदा के लिए बंद हो जाए, मौत तो अपना काम करेगी ही करेगी। तुम्हारा कान ही नहीं, तुम्हारा समस्त शरीर काम करना बंद कर देगा। और अगर लुत्फ के दो चार क्षण तुम्हें नसीब हुए हैं, उनको नहीं पियोगे। मैं चाहता हूँ कि कान ये आवाज बंद हो जाए। मुझे डर लग रहा है, मैं इस आवाज को बंद करना चाहता हूँ। ये आवाज कैसे बंद होगी, कृपया बताने की कष्ट करें। मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, कैसे करूँ? प्रणाम Baba Ji. बात कर भी लोगे तो कोई फर्क ना पड़ेगा। बात तो सिर्फ यही है कि तुमने अपना मुकद्दर खुद से फोड़ लिया। अभी नहीं फूटा है। साधना को बंद कर दोगे तो फिर तुम्हारा मन तरसेगा, ललचाएगा उन क्षणों को जो तुमने कभी पिए थे आनंद के। अभी तुम्हारे सामने है, तुम इन्हें छोड़ना चाहते हो। क्यों छोड़ना चाहते हो? किसी इंद्रिय विशेष के नष्ट होने के डर से। और कबीर कहते हैं कि सिर दे दो, तली पे रख लो और फिर मेरे गाँव में आओ। सीस तली धर घर मेरे आओ। जे तो प्रेम मिलन की चाह। अगर तेरी इच्छा है कि तुम उस परम की अनुभूति को पाना चाहते हो तो अपना सिर काटो, तली पर रखो और मेरे घर पे आओ। कोई सचमुच से शीश तली पे नहीं रखना होता। सिर्फ भावना प्रबल होनी चाहिए कि जाता है जाए, शरीर जाता है जाए, तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा, क्योंकि शरीर तुम हो ही नहीं।
यहाँ जाने को कुछ नहीं, यहाँ दोनों हाथों में लड्डू हैं, बचा लो अगर बचाए जाते हैं। छोटी छोटी बातों पे घबराओगे, छोटी छोटी बातों पे गुरु को पुकारोगे तो आगे न चल पाओगे। मेरे जीवन में ये घटना तुमने पहली बार नहीं कही है। बहुत से भागे हैं शटर खोल खोल के, डर के मारे कहीं मर ना जाऊँ। एक बच्चा, मेरा मन आया शक्तिपात करने का, मैंने शक्तिपात किया और घबरा गया। जैसे ही आनंद की किरणों में डूबने लगा, डर गया। मन तो मरेगा ही, मन मरेगा तो आनंद का जन्म होगा। और जैसे ही शक्तिपात तुम्हारे ऊपर हुआ तो मन ने मरना शुरू कर दिया। वो तो विवेकानंद जैसे ही वीर पुरुष थे जो झेल गए उस अवस्था को, लेकिन फिर भी झेलते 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 एक वक्त आया कि विवेकानंद चिल्लाया, मौत से डर गया, गुरुजी मेरे माँ बाप भी हैं, मैं मर जाऊँगा। लुत्फ आ रहा है, आनंद के गहरे समुद्र में आनंद का मजा मान रहा है, लेकिन मृत्यु के भय से विवेकानंद कप गए। गुरुजी मैं मर जाऊँगा, मेरे माँ बाप भी हैं। रामकृष्ण कहने लगे, अच्छा तुम्हारे माँ बाप भी हैं तो फिर बाहर आ जाओ। किसी की इच्छा के विपरीत उसे ज्ञान भी तो नहीं दिया जा सकता। संत कभी इतना हिंसात्मक नहीं होता कि तुम्हें तुम्हारी इच्छा के बिना आनंद भी उपलब्ध करा दे। हालाँकि उसे पता होता है कि इससे ज्यादा अमूल्य कुछ भी नहीं। जब सत्संग की घड़ी आई, सत्संग में डूबने की घड़ी आई, तो विवेकानंद कंप गए। विवेकानंद ने चीख मारी, मर गया बाबा, मेरे माँ बाप भी हैं।
सत्संग करने से चूक गया, यद्यपि बहुत कुछ पी गया था इस दौरान। तुम भी इस दौरान बहुत कुछ पी लोगे, बंद भी हो जाएगा, घबराओ मत। तुम्हारे ऊपर तो किसी ने शक्तिपात भी नहीं किया है, सिर्फ साधना के द्वारा हल्का शक्तिपात तुम्हारे ऊपर हुआ है और इतने से डर गए तो आगे क्या होगा? विवेकानंद के सिर से रामकृष्ण परमहंस ने अपना हाथ उठा लिया, ठीक बाहर आ जाओ। सत्संग बहुत हो गया, लेकिन पूर्ण सत्संग से चूक गए विवेकानंद। तुलसीदास रामचरितमानस के अपने एक दोहे में लिखते हैं, सत्संग का प्रभाव, सत्संग का मूल्य। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख, धरिए तुला एक अंग। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख, धरिए तुला एक अंग, तूल न ताही सकल मिली, जो सुख लव सतसंग। तराजू के एक पलड़े में स्वर्ग का सुख और अपवर्ग का सुख, मुक्ति का सुख एक पलड़े में रख दो। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख, धरिए तुला एक अंग, तूल न ताही सकल मिली। उस सारे सुख का थोड़ा सा भी हिस्सा जो सुख लब सत्संग, जो सत्संग के एक क्षण में जो आनंद आ जाता है, वो तुम्हारे स्वर्ग और मुक्ति के सुख को एक तुला में रख दें और दूसरी तुला के पलड़े में सत्संग का एक क्षण का आनंद रख दें तो भी बराबर ना बढ़ेगा। सत्संग का एक क्षण बारी पड़ जाएगा। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख, धरिए तुला एक अंग, तूल न ताही सकल मिली, जो सुख लव सत्संग।
सत्संग का एक क्षण। अभी तो सत्संग भीतर से उठ के वाष्प रूप में तुम्हारे कानों तक, मस्तिष्क तक ही पहुँचा है। बहुत कुछ खास नहीं हुआ है। जो तुमने घंटे, दो घंटे, पाँच, दस घंटे, दो चार दिन का आनंद तुम मान लोगे, वो स्वर्ग के सुख से एक अंश भी नहीं है। सत्संग का सुख तो बहुत दूर है, वो तो कुएँ के भीतर ही कूदना पड़ेगा। कुएँ के भीतर से उठी हुई वाष्प की छोटी सी किरणें भी आपको विचलित कर गईं। घबरा गए। गुरुजी बंद करो, मैं इस आवाज को बंद करना चाहता हूँ। क्यों? दूसरा कान बंद ना हो जाए। हद हो गई। फिर तुम अपने आप को योग्य समझते हो, फिर तुम अपने आप को बहुत ज्यादा मुमुक्षु समझते हो कि हम मुक्त होना चाहते हैं। रोज मेरे पास मैसेज आते हैं, संसार दुख है, हम इस दुख से मुक्त होना चाहते हैं। देख लीजिए करामात, दुख से तुम कितना मुक्त होना चाहते हो। कोई दुख नहीं, कोई कष्ट नहीं, कोई पीड़ा नहीं इन महाशय को। कोई दर्द नहीं हो रहा है जिससे ये छटपटाए जा रहे हैं कि निकालो मुझे इससे बाहर। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आनंद की खुशबू बाहर फैली और ये उसका स्वाद आस्वादन कर रहे हैं। और देखिए हमारे कर्म, हमारे भाग्य, हम उसका आस्वादन भी नहीं कर पाते। ये मन हमारा वहां भी अड़चने डालते ही रहता है। फिर हम पहुंचेंगे कैसे? छोटी छोटी बातों पर। अगर ऐसे प्रकल्पनाओं का युद्ध छेड़ लेंगे, कहीं ऐसा न हो जाए, कहीं ऐसा न हो जाए। हुआ नहीं है, कुछ नहीं हुआ है। जो करना था मन करने नहीं देता। करना क्या था? इन आनंद की खुशबुओं को पीना था।
ताकि इन खुशबुओं को पीकर इन खुशबुओं को और पीने की ललक जगे। लेकिन लगन तो क्या जगनी थी, ललक तो क्या बढ़नी थी। तुम्हारा मन तो पहले ही शरारतें करने शुरू कर दी और तुम इतने निर्बल हुए जा रहे हो कि इस सुख को छोड़ने की कगार पर, निश्चय पर पहुँच गए हो। तुम इस निष्कर्ष पे पहुँच गए हो कि मैं इस ध्वनि को बंद करना चाहता हूँ, जिस ओंकार की ध्वनि के लिए बाबा नानक आपको इतनी महत्ता से युक्त शब्द सुनाते हैं, पूरी जपजी बोलती है। एक ओंकार सतनाम करता पुरख। उस ओंकार की ध्वनि से आपके मन ने मृत्यु के भय के कारण ही नहीं, मृत्यु तो अभी आई ही नहीं, अभी तो कुएँ में उतरना शुरू ही नहीं हुए, अभी तो भीतर का पानी का वाष्प आप तक पहुँचा है, थोड़ी खुशबू आपके नासापुटों को सुगंध कर गई है। डर गए हो, मन के पीछे हो लिए हो। बस मैं इसीलिए ही कहा करता हूँ कि अध कच्चे पक्के मत उठ जाना इन भोगों से। इस दिशा में तभी चलना जब शीश दे ले जाए, ये भावना प्रबल हो जाए। दुख इतना सता दे तुम्हें जैसे आदमी आत्मघात कर लेता है, मरने की इच्छा ही होती है। मृत्यु आ जाए तो प्रेमिका की तरह वो आलिंगनबद्ध हो जाता है मृत्यु के साथ। और तुम ऐसे वीर पुरुष हो कि कान को बंद होने तक से घबरा रहे हो। कोई मृत्यु नहीं आ रही है, कुछ घट नहीं रहा है, शुभ हो रहा है। जिस शुभ के लिए चले थे वो पनप रहा है। उसकी ध्वनि ने तुम्हें अपने आगोश में लेना शुरू कर दिया है। भला ये ईश्वर की बेइज्जती नहीं तो और क्या है? वो फिर से आएगा, तुम उसको स्वीकार करने से, आलिंगनबद्ध करने से, चूमने चाटने से इनकार कर रहे हो। और अगर वो वापस मुड़ गई तो फिर कब आएगी ये कोई नहीं कह सकता। मेरे पास रोज ऐसे पुरुष आते हैं। बीस वर्ष पहले मुझे ऐसा हुआ था। उन क्षणों का लुत्फ नहीं उठाया गया, वो मौका चूक गया। और आज उसको याद कर रहे हैं, उस आनंद के लम्हों को याद कर रहे हैं, रो रहे हैं, प्रलाप कर रहे हैं। बंद तो हो ही जाएगी। अभी तुम्हारा कमेंट आया, अभी मैंने विशेष कर तुम्हारे लिए ये वीडियो बनाया कि बता दूँ कि मूर्खता मत कर देना, इसको रोकने की चेष्टा मत करना, अपनी साधना को बंद मत कर लेना, फिर आए आए ना आए, कितने जन्म बीत जा सकते हैं। फिर सूखे की एक बड़ी लहर भी आ सकती है। तुम एक एक आनंद की एक एक बूंद के लिए तरस जाओ, ऐसा भी हो सकता है अगर तुमने इसका लाभ ना उठाया। इस धारा को बहने दो, इसको रोको मत। और मन के पीछे लग के तो बहुत लोगों ने गवाया, बहुत बार गवाया, अनगणित लोगों ने गवाया, असंख्य लोगों ने गवाया। ये आंकड़ा जो बाबा बोल रहे हैं ऐसे ही नहीं निकल के बाहर आते। कोटिन में कोई एक चलत है, करोड़ों में एक व्यक्ति चलता है, हिम्मत जुटाता है। कोटिन चलत चल भी पड़ते हैं, एक पहुंचत है उस सिरे को, सत्संग के भीतर कूद जाने को। एक ही व्यक्ति होता है जो कूद जाता है, यद्यपि लालायित सारे रहते हैं। उसका मूल्य नहीं चुकाना चाहते। मुफ्त में वो चीज, वो आनंद का लुत्फ मानना चाहते हैं।
मुफ्त में ही तो मिलता होता है। तुम्हारे पास है ही क्या कि तुम उसका मूल्य चुका दोगे? जो मूल्य तुम चुकाना समझते हो वो मूल्य तुम्हारा है ही नहीं। ना कान तुम्हारा है, ना इंद्रियाँ तुम्हारी हैं, ना शरीर तुम्हारा है। कैसे चलोगे तुम इन राहों पे? अगर ये ध्वनि उत्पन्न हो गई है, अकस्मात हो गई है, रात्रि को जागे, घंटा सा आनंद लिया आपने, आनंद में डूबे, उस लहर में समाये, फिर मन ने काम करना शुरू कर दिया। कहीं कान बंद ना हो जाए, कहीं मैं बहरा ना हो जाऊँ। और कबीर कहते हैं कि बहरे बहरे की तो बात छोड़ो, अंधे बहरे गूँगे लूले लंगड़े की बात तो छोड़ो, अगर सिर काट के जब तक नहीं दोगे, हाथ पे सीस तली धर घर मेरे आऊँ, तब तक तुमने कीमत चुकाई भी तो क्या चुकाई। ये कोई कीमतें नहीं जो तुम देने जा रहे हो। अभी से, अभी से अगर ऐसा करोगे तो आगे तो वो शीश तुमसे मांगेगा। और जब तुम कान ही नहीं दे सकते तो शीश कैसे तली पे धर पाओगे? बस गुरु की आवश्यकता सिर्फ इन्हीं ही लम्हों में हुआ करती है। तुम्हारी चीखो पुकार का जवाब कोई शास्त्र आज नहीं देगा, कोई मृत शास्त्र तुम्हारी चीखो पुकार का आज जवाब नहीं देगा। आज जवाब देगा तुम्हें तो सिर्फ देहधारी पहुँचा हुआ पुरुष ही जवाब देगा, जो इन रास्तों से गुजरा, जिसने ये रास्ते तय किए, टेढ़े मेढ़े कंटकीले मार्गों से गुजरता गया, इन दुखों की तकलीफों को झेलते गया और शीश काट के हथेली पर रखने का दुस्साहस करता गया, वो होता है देहधारी गुरु। आज देहधारी गुरु ही तुम्हारे काम आएगा और सदा ही देहधारी गुरु आपके काम आता है। मुसीबत के क्षणों में सभी शास्त्र भाग जाया करते हैं, उल्टी दौड़ लगा लिया करते हैं। शास्त्रों के पास कोई अनुभव नहीं, शास्त्रों के पास कोई साहस नहीं।
शास्त्र दुस्साहस तुम्हें ना दे सकेंगे, शास्त्र तुम्हें साहस तक ना दे सकेंगे, दुस्साहस की तो कल्पना ही व्यर्थ है। ऐसे रिस्क से भरे हुए बहुत से मरहले तुम्हारे जीवन में आएँगे अगर तुम इस राह पे चलते हो। नहीं तो तुम्हारा मन तुमसे ये राह छुड़वा लेगा। अलग अलग तरह के भय दिखा के, कभी कान ना मिट जाए, कभी आँख ना मिट जाए, कभी पागल ना हो जाऊँ, कभी आवाज ना छिन जाए, कभी जीवन से हाथ ना धो लूँ। हालाँकि एक दिन आता है सभी के जीवन में, तुम तो धन्य भागी हो जो तुमने घंटे भर इस आनंद का स्वाद चखा और अभी भी शुरू है, न जाने ये कितनी देर चलेगा। उसकी इच्छा, विराट की इच्छा तुम स्वीकार नहीं करते, तुम विराट से उलट चलते हो। और जो व्यक्ति उस विराट से उलट चलता है वो सूखा, भूखा, दुख और दर्द से युक्त ही रहा करता है। नहीं, मैं इसीलिए कहता हूं कि विराट की इच्छा में अपने आप को समर्पित कर दो। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। भगवान कृष्ण ये बात कहते हैं, सर्व धर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज। मेरी शरण में आ जा हे अर्जुन, सभी धर्मों का परित्याग कर कर मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूँगा। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। मैं तुम्हें मोक्ष में ले जाऊँगा, मैं तुम्हें मोक्ष का आनंद दूँगा। लेकिन तुम्हारे साथ ये पहली बार सिर्फ तुम्हारे साथ ही नहीं हुआ है, सभी के साथ होता है। कुछ दुस्साहसी पुरुष कट जाते हैं, शिलावत खड़े रहते हैं, जरा भी नहीं डगमगाते, उन्हें ही मैं वीर पुरुष कहता हूं। इसलिए महावीर को, वर्धमान को महावीर के खिताब से पुरस्कृत किया गया, अलंकृत किया गया। महावीर था वो, नहीं घबराया। मृत्यु से भी क्या घबराना होता है।
जो एक दिन आएगी ही आएगी। दो घड़ी पहले के दो घड़ी बाद कितने आए, असंख्य लोग आए, तेरे जैसे लाखों आए, लाखों इस माटी ने खाए, रहा ना नामो निशान रे बंदे, मत कर तू अभिमान रे बंदे, मत चूको। ये वेला अगर आ गई है, इसको बढ़ने में सहयोग दो, मन को नमस्कार कर दो कि तू कृपा कर, ये वेला तेरा बोलने का नहीं है, ये वेला तेरा चुप करने का है, तू चुप हो जा, ईश्वर को अपना काम करने दे, उस विराट को अपना काम करने दे और तुम उस विराट के हाथों की कठपुतली बन जाओ। इस आवाज को बंद करने की बात मत सोचो, सोचोगे तो खतरा खाओगे, सोचोगे तो पछताओगे, सोचोगे तो पुनः पुनः सारी उम्र तुम इस पश्चाताप में ही सड़ते रहोगे कि मैंने वो क्षण क्यों गवा दिए, कौन सा वेला था जब मैंने गलत फैसला लिया, और तुमने तो अभी कुछ गलत फैसला लिया भी नहीं, और तुम्हारे साथ तो अभी कोई बहुत ज्यादा घटा भी नहीं, एक हल्की सी घूंट तुमने भर ली तो कोई बहुत बड़ा आनंद तुम्हारे तक आया भी नहीं। वाष्पों में कितना पानी होता है, कोई बहुत ज्यादा नहीं होता, वो तुम पी लोगे जितनी देर तक चलेगा उस विराट की इच्छा, वो चलाए इन घड़ियों को अमृतत्व तक ले जाए, सदा के लिए इन ध्वनियों को शुरू रखे, ऐसी मेरी कामना है। ये चलती रहेगी, तुम इस आनंद का पान करते रहोगे, वो आनंद की महिमा, वो आनंद की बढ़ोतरी होती रहेगी और तुम अपने भीतर प्रवेश करना शुरू कर दोगे। ये तो है मेरी इच्छा, तुम्हारा मन क्या चाहता है और तुम क्या चाहते हो। चलोगे तो वैसे ही। विवेकानंद चिल्ला सकते हैं तो तुम क्यों नहीं चिल्ला सकते? अगर चिल्लाओगे तो फिर कोई भरोसा नहीं, कितने जन्म बाद फिर ये घटना वापस आएगी, आएगी नहीं आएगी।
कुछ नहीं कहा जा सकता। इसीलिए मुझे मत पुकारो। अभी कुछ नहीं हुआ है, अभी तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ा है और तुम्हारा कभी कुछ नहीं बिगड़ता। तुम्हारा है क्या जो बिगड़ जाएगा? कुछ भी तो तुम्हारा है नहीं। जिसे तुम मैं कहते हो, उस मैं के भीतर एक अंश मात्र भी तुम्हारा नहीं है। तुम्हारा कुछ भी नहीं है। तुम खाली हो, तुम हो ही नहीं। हो ही नहीं तो गवाओगे क्या? टिके रहो, इन क्षणों में बने रहो, इनका आनंद पान करते रहो। कुछ होने को नहीं है, कुछ बिगड़ने को नहीं है, पाने को सब कुछ है, खोने को कुछ नहीं है। साहसी बनो, वीर बनो, दुस्साहसी बनो। अगर इस आनंद का पान करना चाहते हो तो तुम तो शुरू से ही घबरा गए। अभी तो एक कांटा भी न चुभा और तुम तो हिल गए। तो कैसे उन क्षणों में तुम उतर पाओगे जब ईसा सलीब पे लटके लटके ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, O God forgive them who are hanging me because they don't know what they are doing. ओ ईश्वर, उनको क्षमा कर देना जो मुझे सूली सलीब दे रहे हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि वो क्या कर रहे हैं। इन क्षणों में कैसे उतर पाओगे? नहीं, मत चूको। इतना साहस चाहिए। मंसूर के हाथ पांव काट दिए जाते हैं, मंसूर हंसता रहता है। तुम्हें तो अभी दर्द भी नहीं हुआ है। उनका दर्द देखो, कितना दुख हुआ होगा, कितना दर्द हुआ होगा। तुम्हें तो आनंद मिला है, तुम इसी से चूक गए। मुझसे पूछते हो तो मैं कहता हूं कि इसे बंद मत होने देना। जो कर रहे हो उसको करते रहना और इस आनंद को बढ़ने की तरफ पांव उठाते रहना।
मृत्युर्मा अमृतो गमय, मृत्यु से अमृत की ओर। यही है तुम्हारा लक्ष्य। घबराओ मत, चलते चलो, चलते चलो, रुको मत, डरो मत, घबराओ मत। धन्यवाद।